दोस्तों सरकार आपके द्वार कारिकरम जारकन के हर एक पंचैद में एक बार फिर से सुरू हने वाली है जुलाई 2024 से जिसकी तैयारी होना सुरू हो चुका है जिसका प्रूब आपको इस्क्रीम पर देख रहा होगा तो दोस्तों इस वीडियो हम लोग जानेंगे कि सरकार आपके द्वार का जो कारिकरम सुरू होने वाली है उसमें कौन-कौन से योजनाओं का आप आवे दिन कर सकते हैं योजनाओं का डेटा आपके पास होना चाहिए ताकि उससे संबंदित जो डोकुमेंस की जरौत परती ह उसे आप ध्यान में रख सकें ताकि उसकी जुगाड़ आप समय पर कर सकें क्योंकि अभी ये जून महीने चल रहा है और जोलाई यानि की अगले महीने से ही सरकार आपके द्वार कार कार्यकरम इस्टार होने वाली है पिछले बार जो सरकार आपके द्वार कायकरम पूरे जारखन में नवंबर से दिसंबर के बीच में हुआ था उसमें 40 परकास से भी अधिक योजनाओं का आवेदन हुआ था लेकिन काफी लाबुकों को इसकी जानकारी ही नहीं था कि कौन-कौन से योजनाओं का आवेदन कर तो चली इस वीडियो हम लोग जानते हैं कि कौन-कौन से योजनाओं का आवेदन इस सरकार आपके द्वार कायकरम में होने की सामभामना है ताकि आप उससे संबंदी डोकुमेंस की तयारी कर सके हलो व्रेवन मैं हूँ आपका भाई किस और वेलकम टू किस तो डीटल बन चैनल पर पहली बार है तो प्ली सब्सक्राइब कर लिजिए वेल ऐकन को प्रेश कर नोडिबिकर संकर डग सरकार आपके द्वार कायकरम में कौन-कौन से योजनाओं का आवेदन होगा इसको ऑन-लाइन देखते हैं इसके लिए कोई भी इंटरनेट ब्राजर को अन करके सर सरकार आपके द्वार जारखन लिएक करते हैं यहां पर पहला वेबसाइट दिख जाएगा यहां पर आपको नीची देखने को मिलेगा यह देख सकते हैं चुकि मैंने सरकार आपके द्वार कायकरम से रिटेर में ने बहुत सरा अबडेट दिया हुआ है तो अभी तक पहले वाले वेबसाइट पर हमने क्लिक किया यहां पर सरकार आपके द्वार जारखन का ओविशल वेबसाइट कुझ इस तरह से ओपन हो चुका है दोस्तों यहां पर हम लोग आ चुके हैं उसके बाद यहां पर एक ओप्सन आपको दीख रहा है डैस बोड का यदि आप मो पर देख सकते हैं और इसकी म अप्लिकेशन स्टेटस का यहां पर आपको ओप्सन देख जाएगा यह जो आविदन हुआ था यह पिछले साल का डेटा बताया जा रहा है लेकिन यहां पर योजना का नाम देखना है आपको यह सभी योजना का ओप्सन आपको इस बार देख अभी फिलाल यहां पर देख सकते हैं एक नमर से यह टोटल शुरू हुआ है एक नमर से शुरू होके यहां पर देख सकते हैं 36 यहां पर ओप्सन आपको देख रहा है पहला एक नमर में यहां पर देख सकते हैं रासन कार्ड में संसोधन का यहां पर ओप्सन आपको देख करा पाएंगे जیसे कि पहला है आप नया कार्ड को बनाने के लिए आवेदन इसमें कर पाएंगे किसी family member को add करने के लिए आवेदन कर पाएंगे तो इसके अंतरगत तोटल तोटल तीन आजाता है एक नमबर की अंतरगत उसके बाद यहां पर देख सकते हैं सर्विजन पेंसन योजना का आवेदन कर सकते हैं 50 वर से उपर के वेक्तियों के लिए जो इस पर पेंसन योजना लॉंज किया गया है उसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं सावित्री वाई फूले योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं मुख्यमंतिर रोजगा सीर्जन योजना के लिए ओन-lai आवेदन होता है लेकिन उसको online आवेदन करा कि यहां पर आप जमा कर सकते हैं या फिर offline भी आप यहां पर जमा कर सकते हैं बट online आवेदन करेंगे तो ज पुछ लेना है तो उससे रेटेड आप आवेदन करा पाएंगे अधार कार्ड में संसोधन कराना है उसके लिए आवेदन करा पाएंगे अगला यहां पर देख सकते हैं अन्लाइन भू अभी लेकों में सुधार से रेटेड आवेदन करा पाएंगे अब आवेदन करा पाएंगे मिर्थु परवन पत्र में संसोधन या फिर नया मिर्थु परवन पत्र बनवाना है तो उसके लिए इसके अंतर भी दो योजने चुपा हुआ है तो यह दोनों प्राइब कर पाएंगे स्रमाधान पोर्टल के आप नया जॉप काड मनरेगा जॉप काड के लिए आप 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 पाएंगे सुधार बगर कोई गलती है आकाउंट नंबर जुड़ाना है इसरे टीट सारा लाव आपको वहां पर मिलेगा इसरे रिड्र आप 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 आ बिजली से संबंदित कोई समस्या है connection लेना है या फिर कोई समस्या है उस समथान वहाँ पे कराा पाएंगे संपति भूमी मापी स आप आवेदन करा पाएंगे आईश्मान कार्ड भी आप वहां पर बनवा सकते हैं मुखी मंत्री पसुधन योजना की अंतरगर भी आवेदन करा सकते हैं जिसमें गाय मिलती है 90% तक की भी आपको अनुदान की उसमें चूट दिया जाता है और इस योजना की अंतरगर बकरा साड़ी लूंगी वीत्रन का भी समारों वहां पर किया जाएगा उसके बाद यहां पर देख सकते हैं मन रहेगा कि तहद नए कारी के लिए आप डिमांड डालना है अभी तक नहीं डाले हैं तो उस कैंप में भी आप कर पाएंगे यदि लेकिन आप जदी काम शुरू कर ल पाएंगे ग्रुजी स्टुडेंट क्रेडिट का भी आवेदन करा पाएंगे अपरूबल से भी रिलेटर आप वहां पे लाब ले पाएंगे उसके बाद कंबल वित्रन आधार पंजिकरन यह सभी सुविधा वहां पर उपलब्द करा जाएगा मित्व प्रमान पत्र के लि पाएंगे तो यह चछतिस परकार का योजना का नाम आपको यहां पर दीख रहा होगा जो कि पिछले वर्स का यहां पर संखिया वगरा सारा चीज़ दिया हुआ है कितना आवेदन हुआ था कितना इसक्षक्श यहां पर देख सकते हैं यह टोटल अपलिकेशन है डिस्फो तो वीडियो काफी लंबी हो जाएंगी बट आपको यह अनुमान लग गया होगा कि कितने प्रकात का योजनाओं का आविधन वहां पर लिया जाएगा और इससे संबंदित आपको कौन-कौन सी तैयारी कर लेना चाहिए तो दोस्तों यह सभी योजनाओं का आविधन करने के और जाती परवन पत्र भी लगेगा तो अभी तक आप नहीं बनवाएं तो सबसे पहले जाती परवन पत्रेनी की काश सट्विट बनवा लीजे क्योंकि अब आवास योजनाओं का यदि आप आविधन कराएंगे तो वहां पर लगने की पूरी सांभाव नहीं है बांकि हर जैसे मैं डालों आपके सामने आजाए आप उसको प्रिंट आउट निकालके उसको यूज कर सके तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए और सरकारी होजना और सरकार आपके द्वार कारिकरम से रिरेटेड लगातार सही अपडेट्स को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो चलिए मिलते हैं किसी इंपोर्टेंट आपके साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू आपका दिन सूब हूँ